Hello friends, welcome to Dronacharya Education study. Friends देखिए CUET 2022 का Official Notification आ चुका है आपका, जो कि एप्लीकेशन फॉर्म सेकेंड अप्रैल से स्टार्ट होगा एंड थर्टी अप्रैल तक चलेगा। यहाँ पर हम सब कुछ डिटेल Syllabus के बारे में जानने वाले हैं, जो कि ये सब कुछ ऑफिशियल है। 26 मार्च का ये अपडेट है, यहाँ पर आप देख सकते हो। सब्जेक्ट में है conduct of the common universities entrance test, जो कि ये यूजी कोर्सेज के लिए ही केवल आया है, for undergraduate program in central universities for the academic session 2022 and 23। तो सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को लेकर यहाँ पर आपका अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम का ये एंट्रेंस होने वाला है। Okay, National Testing Agency has been entrusted with the responsibility of the conducting the undergraduate entrance test for all the central universities. Okay, सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को लेकर ये होने वाला है for the academic session 2022 and 23. CUET will provide a single window opportunity to students to seek admission in any of the central universities across the country. Right, next जो है the CUET 2022 will be conducted in computer based test, जो कि CBT mode में ये होने वाला है। तो aspirants who desire to appear for the test may refer to the information bulletin for admission to undergraduate program. Okay, तो यहाँ पर आपको information bulletin में जाना है सब कुछ चेक करने के लिए। ओके, नेक्स्ट देख सकते हो the detail of the program offer by the central universities is being made available on the respective website. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो online application form पर under graduate program will open from 2 April. तो सेकेंड अप्रैल से ये स्टार्ट होगा। The link for the same will be available on the official website, जो कि C U E T dot Samarth dot S C dot in. तो इस ऑफिशियल वेबसाइट में आपको जाकर अप्लाई करना है। Candidates who wish to appear CUET 2022 are advised to go through the required eligibility for the desired university और यूनिवर्सिटीज। ओके, तो यहाँ पर आपको देखना है कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आप किस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाहते हो। ओके, नेक्स्ट जो है the application will be open from 2 April से लेकर ये 30 अप्रैल तक ये होगा। एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर यहाँ पर आपका जो कि है, जो कि न्यू है, CUET 2022 will consist of the 4 section. यहाँ पर आपका 4 सेक्शन रहने वाला है। सेक्शन वन ए में जो कि 13 लैंग्वेजेस रहेगा, इसका जो कि सेक्शन वन बी में जो कि 19 लैंग्वेजेस रहेगा। सेक्शन सेकेंड में जो कि रहेगा 27 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है एंड सेक्शन थर्ड में जो कि जनरल टेस्ट यहाँ पर आपका होगा। ओके, नेक्स्ट जो है Choosing option from the each section is not mandatory. तो ये मैंडेटरी नहीं है कि आपको सभी सेक्शन यहाँ पर आपको चूजना मतलब चूज करना है। Choice should be match on the requirement of the desired university. तो अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ का ये अलग अलग हो सकते हैं, आप किस सब्जेक्ट में अप्लाई करना चाहते हो। तो इस तरीके के जो कि यहाँ पर आपका होने वाला है कि ना कि सभी सेक्शन का जो कि आपको एंट्रेंस देना है। ओके, तो सेक्शन वन ए लैंग्वेज में यहाँ पर आपका क्या रहेगा, सब्जेक्ट और टेस्ट जो कि रहेगा thirteen different languages, any of this language may be chosen. Okay, तो आपको जो है थर्टीन लैंग्वेजेस यहाँ पर हम आपको दिखा देंगे सब कुछ। ओके, यहाँ पर आपका क्वेश्चन जो कि रहेगा इसमें section one A and section one B में, वन बी में जो कि आपका नाइनटीन लैंग्वेज रहेगा। ओके, इन सभी में जो कि आपका टोटल फिफ्टी क्वेश्चन आपका रहेगा और उसी फिफ्टी में से आपको फोर्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, राइट। इसका जो कि आपका क्वेश्चन टाइप कैसे रहेगा, language to be tested through the reading comprehension based on the different type of passages, factual, literary and narratives. Okay, literary and aptitude and vocabulary. तो इस तरीके जो कि आपका क्वेश्चन टाइप रहेगा इन सभी लैंग्वेजेस का। यहाँ पर आपका फिफ्टी क्वेश्चन रहेगा एंड फोर्टी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। टाइम जो कि रहेगा फोर्टी फाइव मिनट्स यहाँ पर आपका फॉर ईच लैंग्वेजेस के लिए यहाँ पर आपका दिया जाएगा। ओके, नेक्स्ट जो कि यहाँ पर आपका रहेगा सेक्शन सेकंड। तो सेकंड सेक्शन टू में जो कि रहेगा यहाँ पर आपका twenty seven domain specific subject being offer under this section. Okay, a candidates may choose a maximum six domain as desired by the applicable university और यूनिवर्सिटीज। ओके, तो आपका किस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर रहे हो उस हिसाब से यहाँ पर आपका रहेगा मैक्सिमम आप सिक्स सब्जेक्ट जो कि डोमेन स्पेसिफिक में आप यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो या फिर एग्जाम दे सकते हो। यहाँ पर भी आपका फिफ्टी क्वेश्चन रहेगा और फोर्टी क्वेश्चन जो कि आपको अटेम्प्ट करना है। ओके, तो Syllabus क्या रहेगा, input text can be used, MCQ based question. तो यह सब कुछ एमसीक्यू बेस्ड होगा, ऑनलाइन मोड में आपका सब कुछ एंट्रेंस होने वाला है। MCQ based on the NCERT class twelve syllabus only. तो आपका एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्व का Syllabus ये सब कुछ रहेगा इस twenty seven domain specific subject के लिए। फोर्टी फाइव मिनट्स यहाँ पर आपको दिया जाएगा। ओके, नेक्स्ट जो कि आपका सेक्शन थर्ड है, सेक्शन थर्ड में जो कि यहाँ पर आपका बोला गया है for any such under graduate programme और programs being offered by the universities where a general test is being used for admission. तो ये सभी अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ का ये अलग अलग होगा, किसी में आपका नहीं भी देना होगा जनरल टेस्ट को। ओके, तो यहाँ पर आपका सेवेंटी फाइव क्वेश्चन रहेगा, उसमें आपको सिक्सटी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। इसका क्या Syllabus रहेगा जनरल टेस्ट का? ओके, जनरल नॉलेज रहेगा, current affairs, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning रहेगा, simple application of the basic mathematical concept जैसे कि अरिथमेटिक, अलजेब्रा हो गया, geometry, mensuration till the grade eight. तो ग्रेड एट तक जो कि यहाँ पर आपका आ, इसका रहेगा क्वेश्चन का level. Okay, logical and analytical reasoning question आएगा ये आपका सेक्शन थर्ड में, और यहाँ पर आपको 60 मिनट का जो कि है टाइम दिया जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर हम देखेंगे जो कि आपका 13 लैंग्वेजेस में क्या आएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, गुजराती, ओडिया, बंगाली, नेक्स्ट जो कि आसामी, पंजाबी, इंग्लिश, हिंदी एंड उर्दू। ये आपका 13 लैंग्वेजेस में आएगा, जैसे कि आपको पहले बता दिए थे। और यहाँ पर आपका जो कि है लैंग्वेज वन बी में जो कि था सेक्शन वन बी में जो कि 19 लैंग्वेज था, तो इसी लैंग्वेज में आपका रहेगा। ओके, यहाँ पर आपका जो है डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में यहाँ पर आपका क्या क्या रहेगा देख सकते हो, जो कि अकाउंटेंसी, बुक कीपिंग, नेक्स्ट आपका biology, biological studies, biotechnology, biochemistry हो गया। तो इस तरीके के जो कि बहुत सारे यहाँ पर आपका डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट यहाँ पर आपका दिया गया है। ओके, डोमेन स्पेसिफिक में जो कि यहाँ पर आपका संस्कृत भी यहाँ पर आपका आ गया है। ओके, तो इसको आप अच्छे से चेक कर सकते हो। नेक्स्ट जो कि बोला गया है, a candidates can choose a maximum any three language from section one A and section one B. तो यहाँ पर आपके मैक्सिमम थ्री लैंग्वेज को चूज कर सकते हो टेकन टुगेदर एक साथ। Okay, one of the language chosen need to be lie of the domain specific subject. Section second में जो कि रहेगा 27 आपका domain specific, which can out of which a candidates may choose maximum six subject. तो मैक्सिमम आप सिक्स सब्जेक्ट चूज कर सकते हो। ओके, सेक्शन सेकंड में जो कि आपका जनरल टेस्ट रहेगा। For choosing language up to three from the section one and section B and maximum six subject from the section second and general test under the section third. Candidates must refers to the recruitment of the his or her indicated university. तो यहाँ पर आपको रिक्रूटमेंट के हिसाब से जो कि आपको सब कुछ चूज करना है, आप किस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, किस यूनिवर्सिटी का यहाँ पर आपको अप्लाई कर रहे हो, वहाँ पर आपका कौन सा सब्जेक्ट प्रोवाइड किया जा रहा है, सब कुछ यहाँ पर आप देख कर ही सब कुछ आपको चूज करना है। ओके, नेक्स्ट जो कि आपका मोड ऑफ द टेस्ट जो कि यहाँ पर आपका सीबीटी मोड में रहेगा। टेस्ट पेपर पैटर्न जो कि मल्टीपल चॉइस रहेगा। मीडियम जो कि थर्टी लैंग्वेज में यहाँ पर आपका रहेगा। ओके, Syllabus जो कि यहाँ पर आपका ऑलरेडी हम आपको बता दिए हैं फ्रेंड, जो कि section one and section B में आपका ये रीडिंग कंप्रीहेंशन इस तरीके के रहेगा। सेक्शन टू में जो कि आपका एनसीईआरटी का Syllabus रहेगा क्लास ट्वेल्व का। ओके, और सेक्शन थर्ड में जो कि यहाँ पर आपका general knowledge, current affair, mathematical aptitude इस तरीके के रहेगा। रजिस्ट्रेशन, तो रजिस्ट्रेशन जो कि यहाँ पर आपका होगा ये फर्स्ट अप्रैल में अवेलेबल हो जाएगा और सेकेंड अप्रैल में जो कि आपका स्टार्ट हो जाएगा एप्लीकेशन आप भरने का। Okay, level of the question जो कि यहाँ पर आपका देख सकते हो, all the question in various testing area will be benchmark at the level of the class twelve only. Students having studies class twelve board syllabus would be able to do well in CUET 2022। Okay, ये अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम का है सब कुछ। ओके, नंबर ऑफ आइटम जो कि If any university permit students of previous year class twelve to take admission in the current year, also such students are eligible. Okay, जो भी यहाँ पर यूनिवर्सिटी परमिट कर रहा है प्रीवियस ईयर का स्टूडेंट्स हो तो आप, आप अप्लाई यहाँ पर आप कर सकते हो। Choice of the language and the subject, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जनरली द लैंग्वेज और subject chosen should be ones that a students has option to his latest class twelve board exam. तो वहाँ पर आपको चूज करना है कि आप किस लैंग्वेज किस सब्जेक्ट में अप्लाई कर रहे हो आपका ट्वेल्व एग्जाम के हिसाब से। However, if any university permit any flexibility in this regard, the same can be exercised under the CUET 2022 also. तो वहाँ पर आपका जो कि है सब्जेक्ट चेंज, ये भी किसी यूनिवर्सिटी यहाँ पर आपका फ्लेक्सिबल मतलब आपको प्रोवाइड कर रहा है तो यहाँ पर आप कर सकते हो। Okay, candidates must careful refer to the eligibility requirement of the various central universities in this regard. तो वहाँ यहाँ पर आपको जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, रिक्वायरमेंट क्या है, सब कुछ आपको चेक करना है। Moreover, if the subject to be studied in the undergraduate courses is not available on the 27 domain specific subject being offered, तो आप जो भी प्रोग्राम में अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पर आपका 27 डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कैंडिडेट्स में choose the subject closest to the to his choice. तो उसका जो क्या क्लोजेस्ट को यहाँ पर आपको चूज करना है, जैसे कि for biochemistry, biochemistry the candidates में चूज द बायोलॉजी। ओके, तो इस तरीके के ये हो सकता है, होगा। Okay, candidates are advise to visit the NTA CUET का ऑफिशियल वेबसाइट जो कि CUET Samarth dot A C dot in after second April for latest update regarding the examination. तो ऑफिशियल वेबसाइट में आपको रेगुलरली अपडेट रहना है सभी प्रकार का यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन पाने के लिए। किसी भी तरीके का क्वेरी है तो यहाँ पर आप कांटेक्ट कर सकते हो या फिर आप ईमेल भी यहाँ पर आप कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो फ्रेंड्स ये था सब कुछ अपडेट जो कि ऑफिशियल था, हम आपको बता दिए हैं। इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स। आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिएगा और फ्रेंड्स चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरीके का अपडेट एंड नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो thank you friends, thank you for watching, please like share and subscribe.